The art of note making must awaited video. कई बच्चे मुझसे बोल चुके हैं कि सर Note making आप बता दीजिए ताकि हम प्रिपरेशन जो हमारी स्टार्ट हो रही है, जो मैंने होलिस्टिक प्लान आपको बताए हैं, उसके अकॉर्डिंगली हम नोट्स भी अपने बनाते रहें। ठीक है, तो इस वीडियो में मैं आपको क्या-क्या बताने वाला हूं। सबसे इंपॉर्टेंट चीज, आप नोट कैसे बनाओगे ये तो बताना ही बताना है, और आंसर राइटिंग कैसे होगी ये भी इस वीडियो का बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट हिस्सा है। अब कई बच्चे क्या करते हैं, वीडियोस थोड़ा बहुत देखते हैं, छोड़ देते हैं। बिल्कुल आप छोड़िए, लेकिन इस वीडियो को मैं बता रहा हूं कि इस वीडियो को मत छोड़िए, चाहे आप UPSC की प्रिपरेशन कर रहे हो, UPSC, चाहे किसी स्टेट पीएससी की, चाहे किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन आप कर रहे हो, Note making ऐसे ही होगी, ये याद रखिए। Note making जो मैं बता रहा हूं ऐसे ही आप करोगे। इसमें बहुत सारे मैं ऐसे अप्रोचेस बताऊंगा जो जनरली toppers के पास होते हैं, आपके पास कभी नहीं होते। तभी इसीलिए कि जो आर्ट ऑफ Note making है ना, वो कोई नॉर्मल, देखो तभी तो आर्ट बोला है यहाँ पे कि Note making एक आर्ट है हर किसी के, और आर्ट आपको पता है पेंटिंग हर कोई नहीं कर सकता, ड्राइंग हर कोई नहीं कर सकता, ठीक है, हर किसी का एक आर्ट है। तो not everyone's cup of tea, don't write blindly कि आप बस किताब उठाई, आपने पढ़ा, आप लिखने लग गए, तो आप एक नई बुक छाप दोगे और जिसको आप कभी नहीं दोबारा पढ़ोगे, कोई मतलब नहीं है इन चीजों का, ठीक है। इसीलिए toppers का अप्रोच क्या रहता है, how they think, how they remember, how they write, that's the most important. वो कैसे सोचते हैं, ठीक है, कैसे उन चीजों को याद रखते हैं, चाहे वो फैक्ट हो चाहे वो एनालिटिकल चीजें हो, वो कैसे याद रखते हैं। सोचो कि UPSC या MPPSC या किसी भी एग्जाम में बहुत सारी चीजों के ऊपर क्वेश्चंस आते हैं, किसी भी करंट, किसी भी टॉपिक के ऊपर आप क्वेश्चन उठा लीजिए किसी भी, तो आप सोचो कि वो कैसे इतनी जल्दी बहुत ही मतलब दो तीन मिनट के अंदर ही वो क्वेश्चन फ्रेम भी कर लेते हैं, लिख भी लेते हैं, सोच लेते हैं, सब कुछ कर लेते हैं। How is that possible? क्या उन्होंने वो चीज पढ़ी होती है? मुझे तो नहीं लगता। क्यों? क्योंकि जो पढ़ा हुआ होता है इससे कितना फिफ्टी या सिक्सटी परसेंट पेपर ही तो फंसता है, उससे आगे का पेपर का क्या? वो फोर्टी परसेंट जो पेपर जो आता है किसी करंट में से, किसी इवेंट पे या कुछ भी पूछ लिया, उसको कैसे फ्रेम करेंगे, आज इसी वीडियो में आप ये जानोगे, ठीक है। तो कैसे वो लिखेंगे, ये सारी चीजें मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो ये वीडियो किस किस चीज में हेल्प करेगा आपकी, सब्जेक्ट को कैसे पढ़ा जाए, सब्जेक्ट रीडिंग, और मैं अपने खुद के नोट्स दिखाऊंगा आपको, ये बात याद रखिए। ऐसा नहीं कि आपको हवा में मैं सारी चीजें बता रहा हूं, मैं आपको खुद के नोट्स दिखाऊंगा, आपको पॉलिटी के नोट्स दिखाऊंगा, ठीक है, और किसके लगाए थे, एनवायरनमेंट के भी आपको नोट्स दिखाऊंगा मैं, हिस्ट्री के नोट्स दिखाऊंगा आपको, ठीक है। इन सारी चीजों के आपको नोट्स बताऊं, और भी सारी ज्योग्राफी के, ज्योग्राफी जिसमें मैपिंग आएगी, मैपिंग के भी आपको नोट्स बताऊंगा, मैपिंग कैसे की जाती है, ठीक है। तो सब्जेक्ट रीडिंग आपको इसमें समझ में आएगी, पीआईक्यू की एनालिसिस कैसे करनी है ये आपको पता चलेगा, ये तो सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है पीआईक्यू एनालिसिस, ठीक है। आंसर राइटिंग, अब आंसर राइटिंग किस तरह से हम डायमेंशन, आंसर राइटिंग के डायमेंशन सोचते हैं, ठीक है, किस तरह से हम थिंक करते हैं कि फ्रेमवर्क क्या बनेगा, ओके, किस तरह से उस किसी भी क्वेश्चन को हम अप्रोच करेंगे, सारी चीजें इसमें आएंगी और इन सारी चीजों से डेवलप होगा एक हमारा फ्रेमवर्क, और इसी फ्रेमवर्क को आप अपने एग्जाम में बना के आओगे, करके आओगे और इसी से आप आंसर लिखोगे। देखो जब तक आप कोई एक फ्रेमवर्क नहीं बना लोगे अपना, I don't think so कि आप एक हर क्वेश्चन का जवाब दे सकते हो। आप कहोगे सर हम तो दे सकते हैं, तो भाई आप ट्राई करके देख लो, लेकिन अगर आप एक फ्रेमवर्क के अकॉर्डिंगली आंसर राइटिंग करेंगे तो that's my guarantee कि आप जो अननोन क्वेश्चन भी आपसे होंगे ना, उसमें भी कहीं ना कहीं आप कुछ ना कुछ ढूंढ लोगे। आपसे अगर पूछ लिया जाए कि, अ, जो UPSC में एक क्वेश्चन भी आया था आई थिंक सोसाइटी सेक्शन में इस साल, ये 2023 के मेंस में, कि मोबाइल का इंपैक्ट क्या होता है बच्चों पर, चाइल्ड्स पर, ठीक है। ये इसमें एक डब्ल्यू एच ओ की रिपोर्ट आई थी, अ, कुछ टाइम पहले, उसके ऊपर ये क्वेश्चन था, ठीक है। तो बहुत से लोगों ने डब्ल्यू एच ओ की रिपोर्ट नहीं पढ़ी होगी, फिर भी इसका बहुत प्यार से इस वाले क्वेश्चन को हम लिख सकते थे, बहुत प्यार से। क्यों? ये मोबाइल का इंपैक्ट चाइल्ड के ऊपर कैसे होगा, ये आपको किसी बुक में, स्टैटिक बुक में तो मिलेगा नहीं ना, करंट का क्वेश्चन है, ठीक है। Then you will be able to make notes properly. अगर ये आप सारी चीजें कर लोगे और फ्रेमवर्क अप्रोच कर लोगे कि फ्रेमवर्क ऐसे बनाया जाता है, तो आप कोई अपने नोट्स भी प्रॉपरली बना सकते हो। अब मैंने ऐसा क्यों बोला कि नोट्स प्रॉपरली बना सकते हो, कि देखो आप क्या करोगे, सबसे पहले अपने नोट्स में लिखोगे, आप नोट्स बनाओगे, ठीक है, उसको बार बार पढ़ोगे, उसको याद करोगे एक्टिव रिकॉल से। एक्टिव रिकॉल कैसा होता है इसको मैं बहुत डिटेल में आपको एक वीडियो में बता दूंगा, इसमें भी थोड़ा बहुत आपको बताऊंगा। और फिर जो आप लिखोगे, जो आप पढ़ोगे, उसी को आप एग्जाम में रीराइट करके आओगे, उसी को। ऐसा नहीं कि आप एग्जाम में कुछ अलग से ही कर रहे हो। तो अगर आप उसी को रीराइट करने वाले हैं तो ये notes making है, यहाँ पे जो फर्स्ट स्टेप है ये सबसे इंपॉर्टेंट होगा या नहीं होगा, इसमें एक फ्रेमवर्क की जरूरत पड़ेगी या नहीं पड़ेगी, बिल्कुल पड़ेगी, ठीक है। तो और जो आंसर राइटिंग के सेशन है वो तो मैं आपको बाद में लूंगा ही लूंगा, कि उसमें आंसर राइटिंग के बहुत सारे देखो अप्रोच होते हैं, यहाँ पे stake holder approach, chain process, ये चलो मैं अभी देखते हैं सीक्वेंस में चलते हैं वीडियो के। ओके, यहाँ पे मैंने बता दिया कि ये वीडियो कैसे कैसे आपको हेल्प करेगा, इसीलिए मैं बोल रहा हूँ इस वीडियो को पूरा देखो। देखो आपको मतलब आप किसी वीडियो को देखो या मत देखो, इसको जरूर देखो, बस ये मेरा रिकमेंडेशन है आपके लिए, क्योंकि मैं देखता हूँ कि 2-3 मिनट देख के वीडियो छोड़ देते हैं। आप बिल्कुल छोड़िए, आपको कभी बेनिफिट नहीं होगा। ये वही बच्चे छोड़ते हैं ना जो मतलब फिर अगले साल बोलते हैं कि सर मेरा प्री नहीं निकला, ठीक है, मेरा मेंस नहीं निकला, बस। तो चलिए देखते हैं अब मेथड ऑफ Note making, ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज है। कई बच्चे बोलते हैं सर हम डायरेक्ट बुक से पढ़ें, बुक में ही हाईलाइट कर लें, उसी में पेज ऐड कर लें, पेज काटा, उसमें लगाया, उस पर लिख लिया, ठीक है। एक तो ये अप्रोच हो गया आपका। दूसरा, कोचिंग की पीडीएफ, आजकल ये बहुत चल रहा है, कोचिंग, कोचिंग हर कोचिंग पीडीएफ प्रोवाइड कर रही है, जो वो क्लास में पढ़ाती है वही उसी की पीडीएफ प्रोवाइड कर देती है, है कि नहीं? कई कोचिंग पीडीएफ प्रोवाइड नहीं करती, तब वो कोचिंग क्या करती है, वो नोट्स को डिक्टेट करती हैं। आजकल ये इंटीग्रेटेड हो गया है, टीच, जो डिक्टेट करते हैं टीचर वही पीडीएफ में, जो टीम है उनकी कोचिंग्स की छाप के दे देती है, इंटीग्रेटेड नाउडेज, ये मैंने लिख दिया, ठीक है। और एक नेक्स्ट अप्रोच होता है सेल्फ नोट्स। ये तो मेथड होंगे, या तो आपको आप डायरेक्ट बुक से पढ़ोगे, करेक्ट है ना, या आप पीडीएफ से पढ़ोगे कोचिंग की, या फिर जो टीचर ने डिक्टेट करवाया उनसे पढ़ोगे आप, या फिर आप खुद के नोट्स बनाओगे इन सबको मिला के, कि जो बुक है कोई स्टैंडर्ड बुक है उनसे आप नोट्स बना सकते हो, किसी भी चीज़ से नोट्स बना सकते हो। तो आपके लिए बेस्ट क्या होगा, बेस्ट वन फॉर अस, हमारे लिए बेस्ट वन क्या होगा। और मैं इसमें से बता दूँ कि I never use the same approach और method of notes making for all the subject. मैं ऐसा नहीं हूं कि सिर्फ मैंने ये वाला मेथड पकड़ लिया, सिर्फ ये वाला पकड़ लिया, सेकंड वाला ये, थर्ड वाला पकड़ लिया, फोर्थ वाला पकड़ लिया, इसी को लेकर मैं चल रहा हूं। मैंने सारे नोट्स एक ही अप्रोच से बनाए, ऐसा कभी नहीं होता। मैं सब्जेक्ट बाय सब्जेक्ट सोचता हूं कि मुझे कौन सी उसके अंदर अप्रोच लगानी है। हर सब्जेक्ट का एक अलग फ्रेमवर्क बनता है, कैसे उसके डायमेंशन सोचे जाते हैं, सोचे जाते हैं, वो सब्जेक्ट के ऊपर डिपेंड होता है। यही तो इस वीडियो, इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूं, यही तो Note making की कला है कि आप ऐसे ही नहीं, लेकिन उसके लिए कुछ चीजें आपको याद रखनी है कि make notes the way we want to write in exam. ये मैं बता ही चुका हूं कि वैसे ही नोट बनाने हैं जैसे आपको अपने एग्जाम पे लिखने हैं। इससे क्या होता है, आपका एक फ्रेमवर्क डेवलप हो जाता है, ठीक है। हमको पता है बहुत सारी रिलेवेंट इंफॉर्मेशन है, बहुत सारी। देखो जब आप बुक पढ़ते हो उसमें क्या है, बैकग्राउंड वगैरह बहुत सारी चीजें टीचर बताता है, कहानियां बताता है, क्या वो एग्जाम में आती हैं? नहीं आती। आपको ये सारी चीजें ठीक है याद करने के लिए अच्छी हैं, लेकिन आपको फाइनली आपको ऐसे नोट्स बनाने हैं जो क्रिप्स हों एकदम और टू द पॉइंट हो। ऐसा नहीं कि आप कुछ भी रिलेवेंट इंफॉर्मेशन आपने नोट्स में भरते आ रहे हैं, भरते आ रहे हैं, तब तो आप बुक ही लिख रहे हो ना, फिर तो आप बुक लिख दो, पब्लिश कर दो, अच्छी बात है, ठीक है, पढ़ने की क्या जरूरत है, एग्जाम नहीं निकलेगा ऐसे। अगर आप इरिलेवेंट इंफॉर्मेशन पे ध्यान दोगे, यार ये भी, ये भी, ये भी, आपको सोचना पड़ेगा, समझना पड़ेगा क्या क्या इसके अंदर हो सकता है, क्या क्या डायमेंशन बन सकते हैं, ठीक है। और ऐसे नोट्स होने चाहिए जो ईजी टू रिमेंबर हो। अगर आपने एक फ्रेमवर्क ही बना लिया ना, तो उसी फ्रेमवर्क के चीज में अगर आप कुछ याद भी नहीं है तब भी उस फ्रेमवर्क में आप लिख सकते हो। ऐसा फ्रेमवर्क बनाएंगे। होता है ना कभी कभी हम रास्ते पे चले जा रहे हैं, एक ही रास्ते पर रोज चलते हैं, तो हमें याद ही नहीं रहता कि हम किसी भी पॉइंट को कब क्रॉस कर गए। तो इस तरह का आपको फ्रेमवर्क यहाँ पर डेवलप करोगे। अब Note making का सीक्वेंस क्या होगा आपका, ये सबसे इंपॉर्टेंट थिंग है कि क्योंकि अब हम एक्चुअल पोर्शन पर जा रहे हैं, अभी तक तो मैं सारी बातें कर रहा था आपसे, ठीक है। तो एक्चुअल पोर्शन में सबसे पहले आपको क्या करना है, उठ के आपको पीआईक्यू के एनालाइज करना है, ठीक है। जो पीवाईक्यू है, ये मैं बार बार बोल रहा हूं आपसे, बार बार बोल रहा हूं, हर वीडियो में बोल रहा हूं कि पीवाईक्यू देखो, पीवाईक्यू देखो, पीवाईक्यू देखो। अगर आपने पीवाईक्यू नहीं देखा आप समझ ही नहीं पाओगे कि चल क्या रहा है, ठीक है। अब पीवाईक्यू के अंदर पीवाईक्यू आपने देख लिया, समझ लिया अच्छे से, अब एनालाइज कैसे करते हैं वो मैं बताता हूं। फिर आप थ्योरी पढ़ोगे, कंप्लीट थ्योरी पढ़ोगे, कोई भी एक बुक उठाओगे, कितनी बार, नोट्स बनाने से पहले दो से तीन बार, नोट्स बनाने से पहले कितना, दो से तीन बार आपको पढ़ना है, तब आपके नोट्स अच्छे बनते हैं। क्यों? क्योंकि बहुत सारी इंफॉर्मेशन ऐसी होती है, कहानियां ऐसी होती हैं जो आपको याद हो जाती हैं। अब अगर उनको लिखोगे ना तो वही होती है इरेलीवेंट इन्फो, इंफॉर्मेशन जो अननेसेसरी होती है, बिना किसी काम की होती है, जो सिर्फ आपके पेजेस भरती है और मजा भी नहीं आता। अब आप सोचो कि आपके सामने मैं तीन सौ बुक पेज की बुक रख दूं और आपके सामने यही तीन सौ पेज को मैं समरी बना के बढ़िया से एकदम पचास पेज में रख दूं, आप कहोगे यार पचास पेज को मैं कम से कम छह बार पढ़ लूंगा जब तक मैं तीन सौ पेज पढ़ूंगा। तो और एक और चीज यार, पचास पेज पढ़ना मेरे लिए आसान है, मैं इसको जल्दी से कंप्लीट कर लेता हूं। यही तो इंसान सोचता है कि अगर चार घंटे की वीडियो में कोई चीज कंप्लीट है तो आप उसके लिए बीस घंटे का वीडियो क्यों देखने जाओगे, है ना। तो यही यहां पे मैं आपको तरीका बताऊंगा। और हर बार एग्जाम से एक दिन पहले आप ये उठाने तो बैठोगे नहीं कि तीन सौ पेज की एक किताब उठाई, आप क्या करोगे, आप अपने ये पचास पेज की समरी रहेगी, इसकी भी सिनॉप्सिस रहेंगे, ठीक है। देखो ऐसे थ्योरी, फिर, फिर आपको सोचना है पीवाईक्यू से और थ्योरी से डायमेंशंस कैसे। एक होता है, अब ये डायमेंशंस मैं आपको आगे बताऊंगा कि डायमेंशंस क्या होता है। यहां पे सिर्फ ये देखो कि डायमेंशन या तो पीआईक्यू पूछा गया है या हम प्रेडिक्ट करेंगे, पीआईक्यू प्रेडिक्ट तक कर सकते हैं, ये याद रखो, ठीक है। अब वो कैसे करेंगे ये मैं बताऊंगा, और ये हमारे नोट्स में होना चाहिए, तभी तो हर चीज एक, एक ही एक ही चीज तो पूछेगा नहीं, इसीलिए तो मैं बोल रहा हूं पीआईक्यू एनालिसिस इंपॉर्टेंट है, ठीक है। उससे प्रेडिक्शन भी होते हैं कि क्वेश्चन हम ये जज कर सकते हैं कि अगले साल क्या पूछेगा। फिर हम नोट्स मेकिंग, Note making करेंगे, और Note making में आप जब तक आपकी प्रोसेस चलती रहेगी, जब तक आपका एग्जाम नहीं निकलेगा, तब तक आप वैल्यू एडिशन करते रहेंगे उस, उन नोट्स के अंदर। ऐसा नहीं कि एक बार नोट्स बना लिए खत्म करनी, ऐसा कभी नहीं होता, ठीक है। ये आपने कर लिया, ये तो हो गया स्टेप वन। अब स्टेप टू पे जाएंगे। सबसे पहले आपने नोट बनाए तो ये बनेंगे कंप्रहेंसिव नोट्स, थोड़े से ठीक ठाक बल्कि नोट्स बनेंगे इसमें, ओके। मतलब यही मैंने बताया ना कि आपने नोट्स बनाए किसी भी सब्जेक्ट के तो आपके दो सौ से तीन सौ पेज के अंदर ये नोट्स बन जाएंगे, ओके, कंप्रहेंसिव थोड़े से। फिर उसके बाद बनाएंगे हम शॉर्ट नोट्स। अब कई लोग ये कंप्रहेंसिव नोट्स नहीं बनाते, ये भी मैं आपको बताऊंगा कि आपको किसके सब्जेक्ट को कैसे कैसे अप्रोच करना है। ये देखो मैंने यहाँ पे मेथड बताए ना, तो कंप्रेसिव नोट्स कौन से हुए, ये सेल्फ नोट्स, ये तो बहुत सारे हैवी नोट्स हुए ना, ठीक है। आपको तो अगर बुक मिल रही है, पीडीएफ मिल रही है, तो आप कंप्रेसिव नोट बनाने की जरूरत ही नहीं है ना। Got my point, I hope so. चलिए फिर इन कंप्रेसिव नोट से आप क्या करोगे, शॉर्ट नोट्स बनाओगे, शॉर्ट नोट से सिनॉप्सिस बनाओगे, ठीक है। ये शॉर्ट नोट्स मैं आपको बता दूंगा, सिनॉप्सिस भी मैं आपको बता दूंगा कैसे होता है चीजें। चलिए फिर ये मैंने आपको बता दिया, write read write, what you read what you write in your exam, I mean to say what you read in in your notes, what you write in your notes that you show on in your answer writing, okay, वही आप रिक्रिएट करते हो आंसर राइटिंग में, याद रखना। हाउ टू जनरेट फ्रेमवर्क, अब सबसे इंपॉर्टेंट ये चीज है कि अब हम फ्रेमवर्क में, मैं बार बार फ्रेमवर्क फ्रेमवर्क बोल रहा हूँ, एक फ्रेमवर्क बनाओ फ्रेमवर्क बनाओ, तो अब उस फ्रेमवर्क को कैसे बनाएंगे? तो पहले मैंने बोला कि सब्जेक्ट वाइज अप्रोच होता है। कैसा होता है? सब्जेक्ट वाइज अप्रोच होता है।
सबसे पहले सब्जेक्ट में देखा जाता है कि डायमेंशंस उसके कैसे निकालें, उस सब्जेक्ट के क्या-क्या डायमेंशंस या कोई भी टॉपिक हम लेंगे उसके क्या-क्या डायमेंशंस हो सकते हैं, ये मैं आपको बताता हूँ डायमेंशंस क्या होते हैं। जैसे मैंने आपको एक, अ, MPPSC एनालिसिस जो मैंने किया था अभी कुछ दिन पहले पेपर, पेपर का, उसमें मैंने आपको एक टेक्निक बताई थी ग्रेप्स वाली। तो ग्रेप्स क्या है, ये ग्रेप्स जो टेक्निक है ना, यही आपकी डायमेंशंस है। जैसे कि आप कोई भी टॉपिक ले लो, आप ले लो, अ, Indus valley civilization. Indus valley civilization की सबसे पहले जी कि उसकी ज्योग्राफी क्या है, यही तो आप देखोगे कि इंडस वैली की ज्योग्राफी क्या है, फिर उसका रिलीजन क्या रहेगा। मैं आपको नोट्स दिखाऊँगा बिल्कुल, आप उसकी टेंशन मत लीजिए। इंडस वैली सिविलाइजेशन का आर्ट एंड कल्चर क्या रहेगा, पी उसकी पॉलिटी कैसी थी। आप चाहे किसी भी हिस्ट्री में किसी भी टॉपिक को उठा के इस तरह से बना सकते हो, चाहे वो मौर्यन एम्पायर हो, मौर्यन एम्पायर की ज्योग्राफी क्या होगी, रिलीजन क्या होगा, उसका आर्ट एंड कल्चर क्या होगा, पॉलिटी क्या होगी, उसकी इकोनॉमी क्या होगी, इसी में ट्रेड वगैरह सब कुछ आ जाता है, ठीक है। अब यहां पे क्या हो गया, geography, religion, arts and culture, art and culture हो गया, पॉलिटी हो गया, ये इकोनॉमी हो गया, और ये सोसाइटी, एस फॉर सोसाइटी, ठीक है। ये एस फॉर होता है सोसाइटी की, उसकी सोसाइटी कैसी थी। अगर इस वाले में आप डायमेंशन में चले तो आप किसको हिस्ट्री के किसी भी क्वेश्चन का आंसर दे सकते हो, that we call the dimensions. इस तरह से डायमेंशन सोचे जाते हैं, ओके। हर चीज में डायमेंशंस होते हैं, डोंट वरी, वो मैं और भी आपको चीजें बताऊंगा। फिर होता है एक स्टेक होल्डर अप्रोच, ये आंसर राइटिंग की टेक्निक्स है, ठीक है। हिस्ट्री का आंसर राइटिंग आप ऐसे कर सकते हो इजीली। स्टेक होल्डर का अप्रोच, स्टेक होल्डर अप्रोच कैसा होता है आपको पता है क्या? मान लो मैंने बोला कि मेरे, अ, ग्वालियर सिटी में, ओके, या मेरी दिल्ली सिटी में, किसी भी शहर की आप नाम ले लो, दिल्ली में पो-, अ, विंटर्स के टाइम पे पॉल्यूशन होता है। क्या होता है? पॉल्यूशन होता है, ओके। अब इस, ये पॉल्यूशन कैसे कैसे अलग-अलग चीजों को इंपैक्ट करता है, ये मुझे आपसे, मेरा क्वेश्चन है आपसे, how pollution impact the Delhi people, Delhi people को कैसे कैसे इंपैक्ट करता है, ठीक है। अब इसके आप, अ, पॉल्यूशन के डायमेंशन ढूंढोगे। दिल्ली पीपल तो ठीक है, आप दिल्ली पीपल के ऊपर तो लिखोगे लिखोगे कि क्या उन पर पॉजिटिव इंपैक्ट होता है, क्या क्या नेगेटिव होता है, वो तो आप देखोगे देखोगे। उससे पहले अब इसका मैं आपको बताता हूं कि पॉल्यूशन से रिलेटेड कैसे कैसे हम स्टेक होल्डर बना सकते हैं। सबसे पहले पॉल्यूशन होता किससे है? इंडस्ट्रीज, ठीक है। सेकंड, इंपैक्ट किसे करता है? पीपल, हम लोग, ह्यूमंस, ओके। इंपैक्ट करता है, कौन इसको रोक सकता है? गवर्नमेंट, हम्म, ऑफिशियल्स, ब्यूरोक्रेट्स, यहां पे ऑफिशियल्स लिख देता हूं मैं, जो आपके डिपार्टमेंट्स हैं, जो भी पॉल्यूशन से रिलेटेड होंगे, ठीक है। एजेंसीज, आ, इसका मैं डिपार्टमेंट लिख देता हूं। डिपार्टमेंट यहां पे ये है कि जो पॉल्यूशन से रिलेटेड डिपार्टमेंट है, ठीक है, वो वहां पे, क्योंकि यही तो पॉलिसी वॉलिसी बनाएंगे आपके, ये सारी चीजें। सुप्रीम कोर्ट, गवर्नमेंट तो यहां पे हुई है, सुप्रीम कोर्ट, ओके। और यहां पे पीपल के अंदर भी देखो हम कर सकते हैं, कि जो काम करते हैं, ठीक है, डेली वेजेस पे जो इनकी साफ सफाई करते हैं उनके ऊपर क्या इंपैक्ट होगा, हाँ जो वहाँ पर रह रहे हैं उनके ऊपर क्या इंपैक्ट होगा, जो बाहर से आए हैं उनके ऊपर क्या इंपैक्ट होगा, ये सारी चीजें। ये क्या हुआ, हम पॉल्यूशन के स्टेक होल्डर ढूंढ लिए हमने कि अच्छा यार पॉल्यूशन की वजह से इंडस्ट्रीज पे भी इंपैक्ट होता हो सकता है, पीपल पे भी हो सकता है, गवर्नमेंट का उसमें क्या रोल रहेगा पॉल्यूशन में, पॉलिसीज वगैरह कौन बनाएगा, गवर्नमेंट बनाएगी, किसकी हेल्प से बनाएगी, जो डिपार्टमेंटल एजेंसीज है उनकी हेल्प से बनाएगी कि नहीं, और इनको कंट्रोल कौन करेगा, अप्लाई जो इन फील्ड में एग्जीक्यूशन कौन करेगा इन पॉलिसीज का, ऑफिशियल्स करेंगे। ऑफिस और कभी कभी सुप्रीम कोर्ट का भी आजकल देखो पॉल्यूशन में बहुत चलता है कि आपने अभी तक ये इंप्लाई नहीं किया, वो इंप्लाई नहीं किया, ठीक है, ये सारी चीजें। तो ये क्या हुआ, ये होगा आपका स्टेक होल्डर अप्रोच। अब लास्ट में बता देता हूं, इसी तरह से देखो सोचा जाता है, कोई भी आप पॉल्यूशन का एक टॉपिक दो, ये सोचो और आप धड़ल्ले से इसके बारे में दो दो लाइन लिख दो, देखो कितना बड़ा आंसर हो गया आपका, दो पेज तो ऐसे ही भर जाएंगे। नेक्स्ट चेन प्रोसेस, जब मैं आपकी आंसर राइटिंग क्लासेस लूंगा ना तब आपको बहुत सारी अप्रोचेस बताऊंगा, और भी बहुत सारी होती हैं जो आप इजीली उनको कर सकते हो। आप उसमें चार पांच छांट लो, चार पांच में आप पूरा निकाल दोगे। यहाँ तो मैंने तीन अप्रोचेस आपको बताई हैं, ये डायमेंशन वाला हो गया, स्टेक अप्रोच हो गया, चेन प्रोसेस। चेन प्रोसेस कैसे होती है, जैसे मैं आपको बोलूं कि इसी पॉल्यूशन को ले लो, हम्म इसी पॉल्यूशन को ले लो। अब how to control it, how to control it, अब how to control it में क्या करेंगे हम लोग, चेन प्रोसेस में कैसे चल सकते हैं। सबसे पहले पॉल्यूशन करता कौन है, फैलाता कौन है, या तो इंडस्ट्री, हम्म या फिर हम लोग प्लस पीपल, ह्यूमंस करते हैं कि नहीं। तो इंडस्ट्रियल पॉल्यूशन यहां से क्या हुआ, जनरेट हुआ, ये इसके कॉज हुए पॉल्यूशन के। नेक्स्ट, इसको रोकने के लिए, ठीक है, गवर्नमेंट क्या बनाएगी, पॉलिसीज बनाएगी। हम आगे चलते जा रहे हैं, पॉलिसीज, पॉलिसीज को कौन अप्लाई करेगा, ब्यूरोक्रेट्स या ऑफिशियल्स। देखो चेन बनती जा रही है कि इसके आगे ये, इसके आगे इसका रोल है, इसके आगे इसका रोल है, और ऑफिशियल्स के आगे जो एग्जीक्यूटिव जो पीपल है, ठीक है, जो वेज वर्क करते हैं, जो डिपार्टमेंट्स हैं, वो सारी चीजें। ये हो गया गवर्नमेंट पॉलिसीज किसके थ्रू, एजेंसी के थ्रू बनाती है, फिर ऑफिशियल्स, फिर उसको काम करने वाले लोग, यहां पे हुआ कि नहीं, और फिर लास्ट में कैसे ये कंट्रोल हुआ, कितना इसका इंपैक्ट हुआ, मतलब जो हमने ये पूरी चेन प्रोसेस बनाई है पॉल्यूशन को जो कंट्रोल कर रहे हैं, तो वो अब हर कोई अपने अपने लेवल पर कंट्रोल कर सकता है। इंडस्ट्री अपने लेवल पर कंट्रोल कर सकती है, पीपल कैसे कंट्रोल कर सकते हैं, गवर्नमेंट पॉलिसीज कैसे पॉल्यूशन को कंट्रोल कर सकती हैं, ऑफिशियल कैसे कर सकते हैं, है कि नहीं। तो ये क्या हुआ, ये एक चेन प्रोसेस हुआ कि इसके बाद ये, इसके बाद ये, इसके बाद ये। कोई भी आप आ, एक और चेन प्रोसेस का मैं एग्जांपल आपको बताता हूं, एक मिनट, मैं सारी देखो सोच के बता रहा हूं, कोई ऐसा नहीं है कि मैंने कहीं पे लिख रखी है ये चीजें, ठीक है, इसीलिए थोड़ा सा ऊपर नीचे हो सकती है, लेकिन I hope so समझ में आ जाएंगी। और जब मैं आपकी ये क्लासेस लूंगा तो बहुत डिटेल में इन चीज़ों को पढ़ेंगे। मैं एक एक क्वेश्चन के आपको जो पीवाईक्यू है ना, मैं सारे इन्हीं इन्हीं प्रोसेस से और अप्रोचेस से आपको करके दिखाऊंगा, और आपको एक भी चीज़ याद याद करने तक की जरूरत नहीं पड़ेगी, इतना ईजी कर दूंगा चीज़ों को, ठीक है। तो जैसे हाँ इंडस्ट्रीज पे ही आया तो आ, कोई भी एक इंडस्ट्री है, हम्म इंडस्ट्री है, उसको सेटअप करनी है, तब आप क्या करोगे? तो वो बंदा क्या करेगा, सबसे पहले लैंड देखेगा, लैंड के लिए लैंड और अपनी कंपनी के लिए लाइसेंस लेगा, परमिशन लेगा, क्या लेगा, परमिशन किससे लेगा, गवर्नमेंट से। फिर वो प्लांट सेटअप करेगा। हम्म मतलब क्वेश्चन ऐसा हो सकता है कि how industrialist which problem industrialist face during setup during setup setup of a industry. किसी भी इंडस्ट्री को सेटअप करने के uh, दरमियान वो क्या क्या उसको मतलब चैलेंजेस फेस करने पड़ते हैं, प्रॉब्लम्स आती हैं। तो सबसे वो पहले लैंड देखेगा, फिर गवर्नमेंट के पास जाएगा, फिर गवर्नमेंट देखो लैंड के साथ जो लैंड के जो लोकल पीपल्स हैं उनकी प्रॉब्लम्स चैलेंजेस फेस करेगा, गवर्नमेंट के पास जाएगा, लाइसेंस की जो लाइसेंस आजकल करप्शन से मिलते हैं ये सारे चैलेंजेस फेस करेगा। फिर सेटअप एग्जीक्यूशन के टाइम पे वो उसको मैन पावर चाहिए होगी, ठीक है, लेबर यूनियंस होती हैं वो सारा अप्रोच करेंगे उनको, वहाँ पे जो लोकल पॉलिटिशियंस हैं वो भी अप्रोच करेंगे कि भाई आप हमसे करवाइए काम, ये ये काम हमसे करवाइए नहीं तो हम होने नहीं देंगे। तो ये सेटअप के दरमियान चाहिए। फिर जब जो प्लांट लग जाएगा उसके बाद उसको क्या प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ेगी। तो ये क्या है, ये चेन प्रोसेस है। इस तरह से हम प्रोसेसेस लगाते हैं, फ्रेमवर्क बनाते हैं। अब इसी फ्रेमवर्क के थ्रू आपको अपनी आंसर राइटिंग करनी है, वो आपको दिखाऊंगा, अपने खुद के नोट्स दिखाऊंगा, ठीक है। एग्जाम्पल तो चलो मैंने यहाँ पे बहुत सारे आपको दे ही दिए, एक पीवाईक्यू का एग्जाम्पल दे दूंगा, पीवाईक्यू एनालिसिस कैसे करते हैं। अगर पीवाईक्यू मान लो एक आया हमारा गांधी जी के ऊपर, गांधी जी, अब गांधी जी के ऊपर आया, गांधी जी का देखो मान लो एक क्वेश्चन आ गया नॉन वायलेंस के ऊपर, ओके, एक क्वेश्चन आ गया सत्याग्रह के ऊपर। ये क्वेश्चन मान लीजिए प्रीवियस क्वेश्चंस हैं, ये हमारे UPSC, MPPSC, पीएससी किसी में भी आपके स्टेट एग्जाम में ये पूछ लिए गए हैं। अब कोई बंदा, अब सिलेबस में तो सिर्फ गांधी जी के बारे में लिखा है, इनकी पॉलिटिकल थ्योरीज या फिर एथिक्स में हम गांधी जी को पढ़ते हैं, पॉलिटी में पॉलिटी में पॉलिटिकल थ्योरीज पढ़ते हैं गांधी जी की, ठीक है। तो इनकी नॉन वायलेंस और सत्याग्रह तो हमने पढ़ लिया। अब आप बताओ मुझे, अब डायमेंशंस कैसे सोचे जाएंगे? ये देखो, ये दो डायमेंशन हो गए। नेक्स्ट डायमेंशन, क्या इनकी जो ट्रस्टीशिप की थ्योरी है, ट्रस्टीशिप की थ्योरी वो नहीं पूछ सकते क्या? आप मुझे बताओ। तो आपके नोट्स में ट्रस्टीशिप के बारे में होना चाहिए या नहीं होना चाहिए? यही तो प्रेडिक्शन हो गया, ये तो आस्क्ड हो गया, मैंने बताया था क्वेश्चन आस्क्ड। जो डायमेंशन देखो यहां पे मैं बता रहा था ना आपको, ये डायमेंशंस, ये पीवाईक्यू आस्क्ड, मतलब ये पीवाईक्यू पूछ चुके हैं। और प्रेडिक्ट हम कैसे करेंगे? प्रेडिक्ट यही तो है कि गांधी जी के बारे में अगला क्वेश्चन आएगा तो ट्रस्टीशिप के बारे में आ सकता है, ठीक है, उनके नॉन कॉपरेशन मूवमेंट के बारे में आ सकता है, नॉन कॉपरेशन उनकी क्या कैसे होता था। हम्म और गांधी जी का तो देखो बहुत, गांधी जी ने तो बहुत बहुत कुछ किया है, उसका कोई तोड़ ही नहीं है, उनके किसी भी उसके ऊपर आ सकता है। ये तो मैं आपको एक जनरल एग्जाम्पल दे रहा हूं, जैसे कि और उनकी देखो थ्योरीज मैं आपको बताता हूं। सत्याग्रह हुआ, सॉरी सत्याग्रह तो हो गया, सर्वोदय, सर्वोदय, ठीक है, क्या इसके ऊपर आ नहीं सकता? स्वदेशी इसके ऊपर आ नहीं सकता? आप मुझे बताओ, ये स्वराज, ये भी तो गांधी जी का है, ये सारी चीजें आपके नोट्स में होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए? आप मुझे बताओ, होनी चाहिए ना, तभी तो इन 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 सारी चीजों की यही तो प्रेडिक्शन है कि भाई ये दो चीजें पूछ चुका है तो इनके बारे में तो पूछ सकता है भाई। इनका इनका फिर देखो गांधी जी का फिर कंपैरिजन होता है किससे, अंबेडकर जी से, ठीक है, कि वो जो लोअर सोसाइटी है, ठीक है, जो हरिजन कास्ट है या लोअर कास्ट है, अंबेडकर उनको कैसे अप्रोच करते थे, गांधी जी उनको कैसे अप्रोच करते थे, यही तो एनालिटिकल चीजें हैं, इनके लिए सोचने की क्या जरूरत, ठीक है ना। आपको इनके बारे में हाँ ये पढ़ना जरूर पड़ेगा, याद रखनी पड़ेगी चीजें, लेकिन आपने एक फ्रेमवर्क बना लिया, आपने ये अपने नोट्स में ले लिया। अब ये आपके अगर नोट्स में आ गया तो आप इसको भूलोगे नहीं, कुछ ना कुछ इसके बारे में पक्का लिख के ही लिख के आओगे। Got my point. अब देखो, अब मैं ये सारी चीजें तो चलो मैंने आपको बता दी, सारी बातें ही आप कह रहे हो बातें होती हैं बातें होती हैं, लेकिन आप सर अपने नोट्स क्यों नहीं दिखा रहे? चलो मैं आपको अपने नोट्स दिखाता हूँ जिनसे सिलेक्शन लिया जाता है, ठीक है। कुछ आपको नोट दिखाऊंगा, कुछ आपको मैं प्रोवाइड भी कर दूंगा शायद टेलीग्राम चैनल पे मैं देख लेता हूँ, ये पूरी फाइल से ही प्रोवाइड कर दूंगा, आप उसमें से अपने अकॉर्डिंगली छांट सकते हैं, आप अपने नोट्स बना सकते हैं, ठीक है। ओके नाउ ये देखिए, ये है मेरी लक्ष्मीकांत की बुक। इस वाले लक्ष्मीकांत के लिए मैं, आ, मैंने पॉलिटी के लिए क्या अप्रोच लिया था कि पॉलिटी मैंने सेपरेट नोट्स पूरे डिटेल में नोट्स नहीं बनाए थे। क्यों? क्योंकि इसकी एक स्टैंडर्ड बुक है। अगर किसी भी सब्जेक्ट की एक स्टैंडर्ड बुक है तो आप क्यों उसको दोबारा लिखो? गॉट my point? आप क्यों बार बार उसको लिखना है? तो आप क्या करेंगे, आपने बुक उठाई, पहली रीडिंग मैंने एक बार नॉर्मल कर ली थी, सेकंड रीडिंग में आपको दिखेगा नहीं, मैंने बहुत हल्का हल्का इसमें पेंसिल से किया था, मैंने इसको लाइंस को ऐसे हाईलाइट कर दिया था, ऐसे नीचे अंडरलाइन की थी मेरे सेकंड रीडिंग में, और थर्ड रीडिंग में मैंने वही पॉइंट हाईलाइट किए थे जो मुझे याद नहीं थे, और मैं इसमें फिर नोट एडिशन कर लेता था कि भाई ये देखो ये एक पी I Q है, ट्रांसफर क्वेश्चन, ट्रांसफर सब्जेक्ट और रिजर्व सब्जेक्ट, इसका एक पी वाई क्यू आया था, तो उससे मैंने सारे लिख लिए कि ट्रांसफर सब्जेक्ट अगर एक पूछ चुका है तो आ, मैं रिजर्व सब्जेक्ट भी सारे लिख लेता हूँ, और आ, कौन से कौन से हैं सारे वो मैंने यहाँ पे लिख लिए। कुछ एक्स्ट्रा चीज़ें जो मुझे मिल गई थी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 में, वो मैंने ऊपर लिख ली। ये अलग अलग पॉइंट हैं देखो यहाँ पे बने हुए हैं उसी जगह में। अगर मेरे पास यहाँ पे जगह नहीं होती तो मैं फिर से ऐसा एक स्टिकर चिपका लेता, ठीक है। ये मैंने मेरा पॉलिटी का अप्रोच था। तो आपको, आप सोचें कि नहीं मैं हर चीज़ के सेपरेट नोट्स बनाऊंगा, तो भैया आप गलत कर रहे हो, आप अपना टाइम वेस्ट कर रहे हो। यही तो होता है notes making is a art भाई। इसमें एक होता है हार्डवर्क, आप सारे नोट्स बनाओ, आपके पास बिल्कुल आपके पास दो साल हो, डेढ़ साल हो, आप बिल्कुल सारे नोट्स बनाइए। बट अगर आपके पास सिर्फ मैंने जो प्लान बताया वन एटी डेज की तो बताया था, वन एटी डेज में आपको सारे सब्जेक्ट खत्म करने हैं, तो आप सारे नोट्स थोड़ी बनाने बैठ जाओगे। अगर आपके पास किसी भी, अ, सब्जेक्ट के प्रॉपर नोट्स हो ना, तो आपको अलग से नोट्स बनाने की जरूरत नहीं है, ये याद रखो। वो हम अलग से उसके शॉर्ट नोट्स बनाएंगे ना यार, क्यों ये पूरी बुक आपको दोबारा लिखनी है, ठीक है। पहली बार में तो आपको बहुत सारी चीजें तो, आ, इसमें नहीं लगेंगी, आपको समझ में नहीं आएगा, हर, हर चीज थोड़ी लिखने बैठ जाओगे। तीन बार पढ़ के शॉर्ट नोट्स बनाओ, बात खत्म, ठीक है। चलिए, आ, ये आपको समझ में आया होगा। अब देखो, ये है मेरे इंटरनल सिक्योरिटीज के नोट, इसमें भी मैंने सेम अप्रोच लिया था, बुक उठाई, एक बहुत प्यारा वीडियो था, आ, पीडब्ल्यू का, ठीक है, पीडब्ल्यू आई एस है ना, जो ओनली I S के नाम से, उनका एक पुराना, आ, दो साल पुराना है, एक वीडियो था, उन्होंने, आ, ये बुक थी, ये बुक पूरी की पूरी इस वीडियो में समझा दी थी। तो मैंने कहा यार ये तो मज़ा आ गया, तो मैंने बुक उठाई वो, आ, और उनकी क्लासेस उठाई, मैंने ये पूरा मैराथन कर ली। मैंने कोई इसके लिए चालीस घंटे पचास घंटे वेस्ट नहीं किए इस सब्जेक्ट के लिए। उनकी मैराथन दी I think पाँच या छः घंटे की, फाइव और सिक्स आवर्स की, पाँच छः घंटे में सब्जेक्ट खत्म। मतलब मैंने ठीक है इसमें लगाए थे कुछ, आ, दो दिन लगाए थे, पाँच पाँच घंटे, तो दस घंटे के आसपास मैंने इसमें लगाए थे इस वाले सब्जेक्ट में, इंटरनल सिक्योरिटीज में। क्यों? क्योंकि वो पढ़ा रहे थे, फिर मुझे मैं साथ ही साथ हाईलाइट करता जा रहा था, क्योंकि चीज़ें बहुत आसान थी, समझ में आ रही थी। और फिर मैं इसमें अलग से भी लिखता जा रहा था कि हाँ ठीक है, अ, उन्होंने ये एक्स्ट्रा समझा दिया तो मैंने अपने लिए कहीं मुझे लग रहा है तो देखो ये नोट्स मैंने, अ, यहाँ पर स्टिच कर लिया अलग से। यहाँ पर मैंने लिख दिया जैसे, अ, ये इकोनॉमिक ड्रेन है, तो मैंने ये लिख दिया कि ये इकोनॉमिक, अ, चीज़ें हैं। जैसे मैं डायमेंशन लिखता हूँ ना, तो डायमेंशन पे देखो पॉलिटिकल डायमेंशन ये लिखा है, ठीक है, इकोनॉमिक डायमेंशन ये लिखा है आपका। ऐसे ही बहुत सारे अलग-अलग, ये देखो ये, अ, एक्सटर्नल डायमेंशंस ये हो गए, एक्सटर्नल इंपैक्ट क्या होंगे, ठीक है, ब्रेन ड्रेन, साइकोलॉजिकल इंपैक्ट, ये भी, अ, इसके डायमेंशन है। तो मैं हर टॉपिक के अलग डायमेंशन सोचता था कि भैया ये इसके डायमेंशन हो सकते हैं, मैं ऐसे ऐसे इस क्वेश्चन को जब मैं लिखूंगा तब कैसे लिखूंगा। ये, ये तो इन्होंने किताब में लिख दिया, मैं एग्जैक्टली ये थोड़ी उतार सकता हूँ यार, इतनी चीजें कौन याद रखेगा, ऐसे थोड़ी टॉपर बनोगे आप। तो आपको क्या करना है, आपको डायमेंशन सोचने। अच्छा, तब जब भी consequences and impact of extremism, extremism के जब भी वो आएंगे तो मैं सोचूंगा इसके पॉलिटिकल इंपैक्ट क्या होंगे, इसके, अम, अपने ट्रेड एंड कॉमर्स पे क्या इंपैक्ट होंगे जो इकोनॉमिकल इंपैक्ट कहलाते हैं, ठीक है, ग्राउंड स्पेस पे क्या इंपैक्ट होंगे, ह्यूमन स्पेस पे क्या इंपैक्ट होंगे। देखो ह्यूमन पे क्या हुआ, ब्रेन ड्रेन हुआ, साइकोलॉजिकल इंपैक्ट हुआ, ये ह्यूमन पे हमारी टूरिज्म इंडस्ट्री पे इसके क्या इंपैक्ट होंगे, इस तरह से आप लिख सकते हो। आपको सोचने की जरूरत पड़ेगी क्या, आप बताओ, जब आपने डायमेंशन, आपने एक फ्रेमवर्क है आपके पास कि मैं इकोनॉमिकली सोचूंगा, मैं पॉलिटिकली सोचूंगा, तो समझा करो चीज़ों को। तो ये मैंने आपको कौन से वाले नोट्स बनाए, जो मैं डायरेक्ट बुक में हाईलाइट करता था, ठीक है, डायरेक्ट बुक में। मैं इनके लिए मैंने अलग से नोट्स नहीं बनाए, क्यों मेहनत करूं यार जब मेरे पास है बढ़िया सा कंटेंट। नेक्स्ट, जो क्या मैंने एक आपको अप्रोच बताई थी क्लास नोट मेथड्स बताए थे ना, उसमें क्लास नोट्स, ये सर के क्लास नोट्स थे, वो खुद ही, अ, अपने स्लाइड पे लिखते थे, बड़ा प्यारा लिखते थे और सब कुछ लिख देते थे, लगभग दो चार चीजें डिक्टेट करते थे, तो मैं अलग से देखो ये मैंने डिक्टेशन वाला ये लिख लिया, तो हाँ ठीक है, तो ये भी मैं पूरा के पूरा मैंने उठा के अपने इसमें नोट्स में आ, लगा लिया, इसका प्रिंट आउट निकाला, बस अपने नोट्स में लग गया, मुझे जरूरत ही नहीं थी अलग से इस पर मेहनत करने की, डायरेक्ट पढ़ो इसको, रीड करो, शॉर्ट नोट बनाए थे मैंने इसके, बात खत्म। तभी तो इसमें देखो कोई मार्किंग नहीं है क्योंकि मैंने शॉर्ट नोट ही बना लिए थे सारे। यहाँ देखो ये साइंस एंड टेक की पीडीएफ प्रोवाइड की थी, साइंस एंड टेक था जो सब्जेक्ट, इसकी पीडीएफ बहुत प्यारी थी, कोई दिक्कत की बात नहीं। जब पीडीएफ मुझे इतनी प्यारी मिल रही है तो मैं क्यों जाऊं। तो देखो कभी मैं स्टैंडर्ड बुक की तरफ जा रहा हूँ, कभी मैं क्लास नोट्स की तरफ जा रहा हूँ, सब्जेक्ट अलग अलग सब्जेक्ट के लिए, कभी मैं पीडीएफ की तरफ जा रहा हूँ, मुझे जो पसंद आता है मैं उसको जाता हूँ। मैं ऐसा नहीं कि हर चीज़ के कंप्रेसिव नोट्स बनाने बैठ जाऊँ, वो भी बनाए हैं मैंने, शॉर्ट नोट्स बहुत बनाए हैं, वो आपको दिखाऊंगा मैं आपको, कंप्रेसिव नोट्स भी बनाए लेकिन एक दो सब्जेक्ट के लिए जिसमें टीचर डिक्टेट करता था, सिर्फ उन सब्जेक्ट के मैंने कंप्रेसिव नोट्स बनाए हैं, ठीक है। चलो अब ये देखो, आ, ये हो गया, मुझे अलग से कोई टॉपिक मिलता था, ये देखो ये करंट, मैंने करंट यहीं पे इंक्लूड कर लिया कि इस टॉपिक से रिलेटेड ये करंट है जीनोम सीक्वेंसिंग, तो मैंने यहीं पे उसको नोट्स बना लिए, ठीक है, कि ये करंट से रिलेटेड था, मुझे इसको किसी भी जाके मैगजीन से पढ़ने की बाद में जरूरत ही नहीं है, यहीं पे आ गया मेरा पूरा करंट। हम्म, अब देखो ज्योग्राफी नोट्स, तो यहाँ पे ज्योग्राफी में देखो पूरे के पूरे मैंने मैप अपने हाथ से बनाया, कभी भी इस चीज़ का पीडीएफ मत ले लेना कि आप ये मैपिंग का और इनके पीडीएफ लेने बैठ जाओ भैया, मतलब फिर आप कभी नहीं याद कर पाओगे। फिर पूरे के पूरे मैंने सारी चीज़ें खुद से बनाई हैं, सारी चीज़ें इसमें अपने हाथ से ड्रॉ की हैं कि कौन सी चीज़ें कौन सी है, कौन सा प्लेच्यू कहाँ पर है, ठीक है, डिटेल्स ऑफ पेनिनसुलर प्लेच्यू, ये सारे सारी चीज़ें हैं, ठीक है। ऊपर भी देखो यहाँ पे ये राजस्थान सेल्फ हो गया, कटक सेल्फ हो गया, ये कृष्णा गोदावरी सेल्फ हो गया, तो ये बहुत सारी चीज़ें मैंने अपने हाथ से बनाई है। यहाँ पर भी देखो इस तरह के भी नोट्स जो आप ज्योग्राफी में क्या अप्रोच करोगे, हर चीज़ के पास आपको एक छोटा डायग्राम बनाना पड़ेगा। क्या बनाना पड़ेगा? छोटा डायग्राम। और छोटे डायग्राम में भी एक चीज़ आप याद रखो कि देखो यहाँ पे ये छोटे छोटे आपको ये डॉट्स लग रहे हैं, ये पता है क्या है? ये हिल्स हैं। और सीक्वेंस बहुत पूछे जाते हैं, कई एग्जाम्स में सीक्वेंस पूछे जाते हैं। इस बार जो MPPSC के एग्जाम में पूछा था वो आई थिंक क्वेश्चन डिलीट हुआ है मे बी, वो मैंने देखा नहीं दोबारा कि क्वेश्चन डिलीट हुआ या नहीं हुआ। तो उसमें क्या किया था कि चोट जो पीक्स के नाम दे दिए थे, अब बताया था कि इसको असेंडिंग या आई थिंक डिसेंडिंग ऑर्डर में लगाओ कि कौन सी सबसे बड़ी है फिर कौन सी सबसे छोटी पीक है, मतलब चोटी, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने माउंटेन्स लिख लिए और माउंटेन्स मैंने एक लाइन से लिख दिए हैं कि अच्छा इसके बाद ये, इसके बाद ये, इसके बाद ये, इसके बाद ये, तो मैं ऐसे ही अपने रिवीजन नोट्स में भी लगाऊंगा, ठीक है। और ये सारी चीज़ें फिर मुझे लिखने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी, क्यों? क्योंकि इसको मैंने ऑलरेडी इसमें इसमें ले लिया है अपने मैप में। ऐसी वेस्टर्न घाट्स, तो वेस्टर्न घाट का भी देखो मैंने बनाया, तो यहीं पे मैंने उसका ड्रॉ कर लिया कि ये वेस्टर्न घाट्स हैं, ये इस तरह से हैं, नीचे नीलगिरी वगैरह है। तो ये इतना आपको इतना ज़्यादा पढ़ने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। ये देखो यहाँ पे थालघाट पास, ठीक है, बोरघाट पास, पालघाट पास, सेनकोट्टा पैसेज, ठीक है, ये कहाँ पर है, यहाँ पे लिखा है, लेकिन यहाँ की जगह मैंने इसको यहाँ पे बना लिया है। देखो थालघाट पास, ठीक है, यहाँ पे बोरघाट पास, ये नीचे पालघाट पास और ये सेनकोटा पैसेज, ठीक है, पास। तो वेस्टर्न घाट पे ये पासेस हैं हमारे। तो ये सारी चीज़ें मैंने यहीं पे ड्रॉ कर ली थी। अब अगर मैं इस डायग्राम को देख लूंगा तो मुझे ये चीज़ें पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। तो ये कंप्रेहेंसिव नोट इस तरह से भी बनाए जाते हैं आपको, देखो ज्योग्राफी के नोट्स इस तरह से ही बनाए जाते हैं कि आपको अगर आ, हर चीज़ का ज्योग्राफिकली दिखा सको, क्योंकि ज्योग्राफी है तो ज्योग्राफिकली तो दिखाओगे तब आपको ज़्यादा नंबर मिलेंगे। हम्म, अब देखो नेशनल पार्क, ये एमपी के हैं, मैंने एमपी का भी आपको यहाँ पे इंक्लूड किया है, जो MPPSC वगैरह या स्टेट पीएससी किसी की भी एग्जाम दे रहे हैं। यहाँ देखो मैंने ये मैप लिया, मैप को मैंने क्या है, आ, मैंने हर पेज पे एमपी का मैप ऐसे निकाल लिया था, ठीक है। ये पॉलिटिकल मैप है, बहुत सारे मैंने फिजिकल मैप भी लिए हैं। पॉलिटिकल मैप इसमें इसलिए लिया था क्योंकि मुझे देखना था कि कौन सी जो नेशनल पार्क है वो किस जगह पर है, ठीक है, याद करने के लिए। अब मैंने यहाँ पे बनाया, यहाँ पे बनाया, यहाँ पे बनाया, यहाँ पे बनाया, ये सारे बना लिए, इनके बारे में यहीं पे लिख दिया। इसके अलावा कुछ पढ़ने की जरूरत नहीं है नेशनल पार्क में। किसके नेशनल पार्क? आपके एमपी के नेशनल पार्क में। सारी डिटेल यहीं पर है, इस, इसी पूरे पेज पे सारी डिटेल्स यहाँ पे लिखी हुई हैं, कब वो बना, कब क्या हुआ। इनके भी बहुत सारी सीक्वेंस बना सकते हो आप, जैसे कि आ, मैंने बनाए थे कि ये नाइनटीन फिफ्टी थ्री, आ, फिफ्टी फाइव में ये, ये बना था, ठीक है। तो मैंने इस तरह से ट्रायंगल्स बनाए थे इसमें कि अभी थोड़ा सा मैं भूल रहा हूँ, ये 1958, फिर इसके बाद 1975, इस तरह से। तो देखो मैं एक ट्रायंगल ऐसे बना लूंगा सबसे पहले, तो मुझे याद रहेगा अच्छा ये वाला पहले आया, ये इसके बाद आया, ये उसके बाद आया, ठीक है। इस तरह से मैंने इसमें कुछ डिटेलिंग की थी पहले, तो मुझे याद नहीं रही अभी। फिर देखो ये, फिर मैंने हर जिले, क्या बोलते हैं, डिस्ट्रिक्ट थी, ठीक है, अपने जोन्स थे, जोन्स की, जोन की डिस्ट्रिक्ट उसके कितने अंदर, कितने कितने उसके अंदर डिस्ट्रिक्ट्स हैं, ये सारी चीज़ें। जैसे ये यहाँ पे ग्वालियर जोन है, अब ग्वालियर जोन के अंदर कौन सा कौन सा आता है, यहाँ पे मैंने उसको अलग पेन से हाईलाइट कर दिया। तो इस तरह से कुछ याद करने की टेक्निक्स होती हैं। फिर देखो मैप आपको याद करना ना, मैंने बहुत अच्छे से मैप याद किया था। अब देखो मैप को किसी का भी आप इस तरह से मैप याद रख सकते हो। मैंने डिस्ट्रिक्ट वाइज हाथ से बनाना सीख लिया था, मुझे एक एक डिस्ट्रिक्ट तक याद थी कि कौन सी डिस्ट्रिक्ट कौन सी है, कौन सा जोन कौन सा है। तो मैंने सबसे पहले क्या है, चीज़ को जोन में बाइफर्केट किया। तो मैंने एक देख ली, ये आपको एग्जैक्ट नहीं बनाना होता, याद रखिए। जैसे मैंने एक देखी ये वाली स्ट्रेट लाइन, कि ये मैं स्ट्रेट लाइन अगर यहाँ से बना दूं, यहाँ से यहाँ तक, ठीक है, ये वाली, तब मेरे लिए याद रखना आसान हो जाएगा। फिर मैंने इसको यहाँ से रफ किया, यहाँ से रफ किया और यहाँ पे बना दिया एक ऐसे लाइन। अब मैं देख लूंगा कि एक जोन ये हो गया, ठीक है, एक जोन देखो ऊपर हो गया मुरैना का, एक मैंने यहां से अटैच कर दिया, एक जोन ये हो गया ग्वालियर का, हम्म ग्वालियर जोन हो गया, ये अपना भोपाल जोन हो गया, ये वाला, ये वाला। तो मैंने एक ऐसे लाइन बनाई, एक ऐसे बनाई, ऐसे बनाई, और ऐसे आप करोगे ना तो आपको इजीली याद हो जाएगा। ये 52 जब डिस्ट्रिक्ट थी तब का है, अभी तो आई थिंक सो 55 डिस्ट्रिक्ट होंगे ना एमपी में। चलो तो ये मैंने आपको दिखाने के लिए कि मैं मैप कैसे याद रखता था। देखो ये फिर से मैंने मैप बनाया, वही मैप, और, और थोड़ा सा वैसे तो बार बार मैं याद करता था, कम से कम मैंने 10 बार बनाया होगा। और अपनी फ्रेंड से, एक फ्रेंड थी मेरी, उससे बोल दिया कि चल तो स्टेट मुझसे ये डिस्ट्रिक्ट बोल, मैं उसको वहाँ पे मार्क करूँगा मैप के अंदर। तो ऐसे करके ये याद किया था मैंने। अब देखो रिवर्स, रिवर्स जैसे ज्योग्राफी का जो मैप है ना, तो देखो मैंने यहाँ पे ये एमपी का, ये एमपी के रिवर्स का आपको बता रहा हूँ मैं। देखो यहाँ पे पूरा ये मैप है, बीच में आपको दिख रहा होगा आई थिंक हल्का हल्का ये, ये उसके चारों तरफ डिटेल लिख दो, उसके चारों तरफ डिटेल लिख दो। और यहाँ पे जिस भी नदी के बारे में लिख रहे हो, जैसे मैंने सब पहले नर्मदा नदी अप्रोच की थी, पर इससे पहले देखो एक ये ड्राइंग आना था, ये, ये मैंने फिर पहले वहाँ नर्मदा भी बना दी, तो मैं यहाँ पे देखो सारी नदियाँ हैं एमपी की सारी नदियाँ, ये सारी नदियाँ ले ली। एक मुझे बेसिक फ्रेमवर्क पता चल गया कि अच्छा ये इसका फ्रेमवर्क होगा। अब क्योंकि देखो ज्योग्राफी आपको मैपिंग से याद होगी, ये फ्रेमवर्क होगा, यहाँ नर्मदा, ताप्ती, ठीक है, ये यमुना में कौन सी कौन सी रिवर्स मिल रही हैं, उनके कलर भी मैंने थोड़े से चेंज रखे थे सारी चीज़ों के, काफ़ी मैं <laughs> इसमें क्रिएटिविटी करता रहता था, ठीक है। फिर यहाँ पे देखो नर्मदा सिर्फ इतने में ख़त्म है। नर्मदा के बारे में जो भी, नर्मदा के ऊपर कौन से प्रोजेक्ट्स हैं, ठीक है, वाटरफॉल्स कौन से हैं, यहाँ पे नर्मदा के बारे में बेसिक जानकारी, उसके नाम क्या है, लार्जेस्ट रिवर एमपी की लार्जेस्ट है, इंडिया की फिफ्थ लार्जेस्ट है, ओके, नियर बाई सिटीज़ कौन सी हैं। और यहाँ पे देखो प्रोजेक्ट प्रोजेक्ट तो मैंने इसके ऊपर ही लिख दिए थे यहाँ पे कि कौन सा प्रोजेक्ट किसके बाद है, ये सारी चीज़ें। यहाँ पे घाट्स, यहाँ पे इसके बारे में कुछ फैक्ट्स, सेम चंबल, चंबल के बारे में मैंने सेम डिटेल बनाई, क्योंकि चंबल तो देखो यहाँ से ये हो गई थी ना, ये चंबल, ये इस तरह से, तो मैंने इसमें देख के यहाँ पे चंबल के बारे में सारी चीज़ें डिटेल वही चीज़ें मैंने फिर से लिख दी। मैंने एक फ्रेमवर्क बना लिया कि मुझे प्रोजेक्ट लिखने हैं, मुझे उसके वाटरफॉल्स लिखने हैं, मुझे उसकी ट्रिब्यूटरीज लिखनी है, मुझे उसका ओरिजिन लिखना है, एंड लिखना है, और यहाँ पे उसके अलग से नेम्स हैं, कुछ उसके आसपास कौन सी सिटीज़ हैं वो। तो मैंने हर एक उसमें यही अप्रोच अपना फॉलो किया, यही फ्रेमवर्क फॉलो किया इस वाले में, ठीक है। फिर बेतवा के, फिर सिंध, केन, ये सारे नोट्स आपको, आपको ये चिंता मत करो, ये वाला मैं प्रोवाइड कर दूंगा आपको उस पर टेलीग्राम चैनल पर। हम्म, अब देखो ये मुझे याद करने थे नेशनल पार्क ऑफ इंडिया, ये मैंने खुद से नहीं बनाया क्योंकि खुद से बनाने में क्या प्रॉब्लम आ रही थी ना कि ए फोर साइज के पेपर में मैं इतना छोटा लिख नहीं पा रहा था। तो मैंने क्या किया, ये P M F I S की इनकी वेबसाइट पे ये डला हुआ है इंडिया का मैप। अब वो तो मैंने एमपी के नेशनल पार्क बताया, यहाँ पे देखो पूरा all over the India one zero eight national park है ना उसके, ठीक है। फिर मैंने हर नेशनल, हर स्टेट के नेशनल पार्क को अलग पेन से हाईलाइट किया। देखो नीचे है ना, ये, ये यहाँ पे दिख रहा होगा आपको पिंक, यहाँ पे दिख रहा होगा आपको ऑरेंज, फिर ये ग्रीन, ठीक है, ऐसे ही यहाँ पे रेड, ये नीचे की तरफ। तो हर एक स्टेट को अलग जिस कलर से मैंने उसको वहाँ पे ये कलर किया था, मैंने स्टेट को भी हल्का हल्का जो अपने पेंसिल कलर आते हैं ना उससे हाईलाइट किया था, मतलब पूरा पूरा ऐसे भर दिया था मैंने, और फिर उसी कलर से मैंने जो भी उसके अंदर नेशनल पार्क थे उनको हाईलाइट कर दिया था। जिससे मुझे क्या फायदा, मुझे तुरंत देखते ही पता चलता है अच्छा एमपी के अंदर ये वाले जो ऑरेंज वाले हैं वो सारे एमपी के अंदर है यहाँ पर, इस तरह से अलग अलग मैंने हाईलाइट कर दिए थे। तो ये याद करने की टेक्निक्स है। चलो ये देखो ये मैप, मैपिंग का। अब मैपिंग के मैं हमेशा तीन मैप लेता था। एक ये पॉलिटिकल मैप हो गया जिसके अंदर मैं खुद से उसकी मेन सिटीज, ठीक है, अगर कोई फीचर्स हैं वो भी मैं उसी के अंदर लिखता था, छोटे छोटे लिख लो कोई दिक्कत नहीं, और आ, सारे उसके कंट्रीज, ये अफ्रीका का है ना कंट्रीज, उसमें देखो तीन तरह के मैप होते थे। एक एक कंट्री वाला मैप हो गया मेन पॉलिटिकल मैप जो होता है, ठीक है। सेकंड ये, ये फिजिकल मैप हो गया, इसमें फिज-, जो उसके फिजिकल फीचर्स हैं वहाँ के ज़्यादातर वो सारे मैंने इसके अंदर ले लिए थे। जैसे, आ, ये देखो, ये जो ग्रीन कलर में दिख रहा होगा साहिल रीजन, ऊपर सहारा डिजर्ट होता है यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पे आपको, आ, कलाहारी डिजर्ट मिलेगा, यहाँ पे, यहाँ पे नामिब डिजर्ट मिलेगा, ठीक है। यहाँ के बुशवेल्ड, आ, बुशवेल्ड लोग रहते थे यहाँ पे, तो वेल्ड जो tribe, uh, bush tribe, belt tribe, I think bush tribe कौन सी, बुशमैन ट्राइब, बुशमैन ट्राइब यहाँ पे रहती है। यहाँ, अच्छा ये लिखा है देखो बुशमैन ट्राइब, ठीक है। ये सारी चीज़ें यहाँ पे मैंने इस पर मेंशन कर दी। अब ये सारी चीज़ें हो गई। नेक्स्ट क्या क्या लेने हैं, उनकी रिवर्स और वहाँ की कौन सी लेक्स वगैरह हैं। तो ये देखो, ये मैंने सारी रिवर अपने हाथ से बनाई है। क्यों? क्योंकि फिजिकल मैप में आपको रिवर पता ही नहीं चलेगा कौन सी कहाँ से ज्वाइन कर गई है, यहाँ से ये, यहाँ से ये, यहाँ से। अब मुझे बताओ कि जो ये वाली रिवर है इसका मेन कोर्स क्या है, क्या पता ये यहाँ से स्टार्ट हो, कभी कभी पता नहीं चलता ना, या पता ये यहाँ से स्टार्ट हो। तो मैंने हर एक रिवर अपने हाथ से बनाई, ये सभी की मैपिंग है मेरे पास, ओके, हर एक कॉन्टिनेंट की। तो बेसिक बेसिक सारी जानकारी अगर मैंने ये दो चीज़ें पढ़ ली तो वर्ल्ड ज्योग्राफी से अगर कोई भी क्वेश्चन आ जाता है उनके फीचर्स का, तो वो मैं यहाँ पे इजीली मेंशन कर सकता हूँ, ठीक है। और यहाँ पे हिल्स वगैरह हैं वो भी यहाँ पे, यहाँ पर ही मेंशन है इसी, इसी वाले इसमें फिगर में। ये हो गया आपका। अब देखो इन्वायरमेंट, अब इन्वायरमेंट की एक चीज़ याद नहीं रहती, कन्वेंशंस, उसके मैं आपको नोट्स दिखा रहा हूँ यहाँ पे। आप कहोगे सर स्टॉकहोम कन्वेंशन हुई, ठीक है, आईपीसीसी हुई, ब्रंटलैंड रिपोर्ट आई, मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल आया, रियो समिट आया, स्टॉकहोम कन्वेंशन आया। तो इसका सबसे बेस्ट तरीका था इनका सीक्वेंस बनाना, किसके बाद कौन सा आया, ठीक है। अब देखो यहाँ पे मैंने इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन हुआ, एनवायरमेंट पॉल्यूशन बढ़ा, ओके। उसके बाद एक साइलेंट स्प्रिंग बुक थी, वो, आ, ये पब्लिश हुई थी, जिसमें काफ़ी क्रिटिसाइज किया गया था लोगों को जो डेवलप्ड कंट्रीज हैं। फिर उसके बाद सबसे पहले हुआ स्टॉकहोम कॉन्फ्रेंस, कब? 1973 में। अब यहाँ से चीज़ें शुरू होती हैं। अब इस स्टॉकहोम कॉन्फ्रेंस का ये फर्स्ट एवर एनवायरमेंटल कॉन्फ्रेंस थी, इसके आउटकम्स क्या हुए, ये सबसे इंपॉर्टेंट था आउटकम्स। इसमें UNEP, United Nation Environment Programme, ये हुआ। और इंडिया के लिए इसके क्या फायदे हुए, इंडिया ने क्या क्या किया, इंडिया ने अपना वाइल्ड प्रोटेक्शन एक्ट बनाया, ठीक है, एनवायरमेंट प्रोटेक्शन एक्ट बनाया, wild life protection act, environment protection act, ठीक है। उसने फोर्टी सेकंड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट किया जिसमें डीपीएसपी में भी ऐड किए, ठीक है, कौन सा 48 ए आर्टिकल, और फंडामेंटल ड्यूटीज में भी इसको इंक्लूड किया एनवायरमेंट को, क्या 51 ए आर्टिकल। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पे क्लियर हो गई आपकी, ठीक है। फिर उसके बाद लिमिट्स क्लब ऑफ रोम की एक मीटिंग हुई, फिर उसके बाद वियना कन्वेंशन हुआ, फिर मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल हुआ, ये सब सीक्वेंस में, ठीक है। फिर ब्रंटलैंड रिपोर्ट, फिर आईपीसीसी, फिर रियो समिट हुआ। और रियो समिट की देखो यहाँ पे एक्स्ट्रा जानकारी, यहाँ पे मैंने एरो लगा के बना दिया, ये रियो समिट के सारे क्या, ये एक्स्ट्रा जानकारी है। देखो यहाँ पे ये सारी चीज़ें कि रियो समिट से क्या क्या निकला, यूएनसीसीडी निकला, यूएनसीबीडी निकला, यूएनएफ ट्रिपल सी निकला, ठीक है, Rio plus ten, Rio plus twenty. यहाँ पे देखो स्टॉकहोम कन्वेंशन, मिनीमाटा कन्वेंशन इसके बाद हुआ। अब ये तो मैंने सारे कन्वेंशन लिख लिए, ठीक है। अब हो सकता है देखो ओजोन के दो तीन कन्वेंशन हो, ऐसे ही जो बीआरएस कन्वेंशन से, बीआरएस, चलो अभी आपको समझ में नहीं आएगा बीआरएस का मतलब क्या है, आगे शायद दिया होगा कहीं पे। फिर इसमें ग्लोबल एनवायरनमेंट फंड, ठीक है, अब इसके बारे में मैंने सारी सारी जानकारी लिख ली कि ये किस किस को फंड करता है। अब ये कब बना, ये जीईएफ, ये बना रियो समिट के टाइम पे, ठीक है। रियो समिट में रियो प्लस टेन हुआ, उसमें जॉन्सबर्ग डिक्लेरेशन हुआ, ठीक है, उससे एजेंडा 21 बजा, और जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल के बारे में आप पढ़ते हो ना, वो यहीं से निकला एजेंडा 21 से। हम्म, और जो रियो प्लस ट्वेंटी में जो हमने सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल यहाँ पे निकला ना, यहाँ से, क्योंकि यहाँ तो जॉन्सबर्ग डिक्लेरेशन हुआ था, ठीक है, सॉरी ये रियो, रियो समिट में ये एजेंडा 21 हुआ था, और यहाँ से जो ये हुआ था अपना सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स, ये कब फिर कब हमने इनको रेक्टिफाई कर लिया था, ठीक है, रेटिफाइड कर दिया था, ये रियो प्लस ट्वेंटी वन, ओके, बीस साल बाद जो कॉन्फ्रेंस हुई थी, रियो समिट हुई थी, ठीक है। हम्म, फिर इसमें रियो, रियो समिट में ही जीईएफ निकला था। अब जीईएफ देखो यहाँ पे मैंने बताया कि तीन संस्थान निकले थे, यूएनसीसीडी, यूएनसीबीडी, यूएनएफ ट्रिपल सी। तो जीईएफ जब इनसे ही निकला है तो इनको तो फंड करेगा ही करेगा ना, और बाकी मिनीमाटा कन्वेंशन, स्टॉकहोम कन्वेंशन, इनको भी करेगा। इसका स्ट्रक्चर क्या है, फंड क्या है, फंड फॉर इंडिया, कि इंडिया के लिए कौन से कौन से फंड दे रहा है, ठीक है, एजेंसीज फंडेड बाय जीईएफ, यहाँ पे कौन सी कौन सी बड़ी बड़ी एजेंसीज हैं जिनको फंड करना है, ये सारी चीज़ें। यूएनएफ ट्रिपल सी, अब यूएनएफ ट्रिपल सी की कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज हुई थी, तो एक लाइन से मैंने सारी कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी लिख ली, उनमें क्या क्या इंपॉर्टेंट हुआ वहीं पर लिख लिया, बस कैसा भी क्वेश्चन आ जाए छूटेगा ही नहीं। क्योटो प्रोटोकॉल मुझे ज़्यादा डिटेल में बताना था तो मैंने यहाँ पर ना बताते हुए इसको यहाँ पे बता दिया, ठीक है। हाँ, उसके बाद देखो, देखो ओजोन, अब मैंने ओजोन लिया एक टॉपिक, ओजोन के ऊपर तीन कन्वेंशन हुई थी, एक वियना कन्वेंशन, मॉन्ट्रियल कन्वेंशन, ये किगाली अमेंडमेंट। अब इन तीनों के अंदर क्या क्या हुआ था, वियना कन्वेंशन के ऊपर कोई ठोस चीजें हुई नहीं थी, सीएफसी वगैरह में बात कर ली थी, ठीक है, रेफ्रिजरेटर वगैरह से, एसी वगैरह से निकल रहा था, भाई हमें ओजोन को बचाना है, अंटार्कटिका के ऊपर इतना बड़ा होल हो गया है तो बचाओ उसको। फिर मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल में क्या हुआ, एस सी एफ सी के बारे में डिटेल में बात हुई, इसको फेस आउट करना है, ठीक है। और फिर ये किगाली अमेंडमेंट में क्या हुआ, एच एफ सी के बारे में बात हुई, हम्म, ये hydrochlorofluorocarbon S C F C I think. फिर B R S convention, B R S convention ये ये मैं अब बी आर एस कन्वेंशन से मैं हमेशा याद रखता था कि B, B for Basel convention, ठीक है, R for Rotterdam convention, S for Stockholm convention. तीनों में पॉल्यूशन के बारे में बात हुई कि बेसल कन्वेंशन में भी हुआ कि ट्रांसबाउंड्री अगर हम मूवमेंट करते हैं हजार्डस वेस्ट का, मान लो अमेरिका में कोई हजार्डस वेस्ट निकला और वो इंडिया को भेज रहे हैं, ठीक है, कि भाई इंडिया में डंप कर दो, इंडिया तो डेवलपिंग कंट्री है, उनके पास बहुत जगह है, अभी कोई दिक्कत की बात नहीं है, हमारे पास जो निकला है तो उनके पास पॉल्यूशन जा रहा है ना, तो इसके बारे में बेसल कन्वेंशन हुआ। फिर रोटरडैम कन्वेंशन हुआ, हजार्डेड, ये भी हजार्डेड केमिकल्स के ऊपर हुआ, ठीक है, पेस्टिसाइड इंसेक्टिसाइड के बारे में। फिर स्टॉकहोम कन्वेंशन हुआ, ये पीओपी के बारे में हुआ, ठीक है, परसिस्टेंट ऑर्गेनिक पॉल्यूटेंट्स के बारे में, ये सारी चीज़ें। अब फिर मैंने इनमें से लिख ली, अब मुझे याद नहीं रहती थी कि इनमें से कौन सी एनजीओ है, ठीक है, यूएनसीसीडी क्या है, यूएनसीबीडी क्या है, ओके, ट्रैफिक क्या है, ये ये क्या रहता था। तो मैंने इनको लिख दिया कि एनजीओ, एनजीओ लिख के यहाँ पे सारी एनजीओ एक साथ लिख दी मैंने, ये सब नाम नाम लिख दिया क्योंकि डिटेल में तो ऊपर बात कर ही चुके हैं ना। इन और इंटर गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन कौन सी कौन सी थी ये लिख दी। अब मुझे इसे भूलूंगा ही नहीं, मुझे याद हो जाएगा अच्छा ये एनजीओ है, ये इंटर गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन है। क्यों? क्योंकि डायरेक्ट क्वेश्चन आता है कि डब्ल्यू डब्ल्यू एफ क्या है, एनजीओ है, इंटर गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन है, तो आप यहाँ से आप इजीली इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। अब देखो हिस्ट्री के नोट मैंने यहाँ वैदिक पीरियड के आपके नोट्स निकाल दिए। अब वैदिक पीरियड में मैंने दो चीज़ों में इसको डिवाइड कर लिया था यहीं पे एक ही पेज में, अर्ली वैदिक और लेटर वैदिक। अब वही मेरी थ्योरी, मैं हिस्ट्री तो हमेशा एक ही चीज़ से करता था, ग्रेप्स, ठीक है, अब देख लो यहाँ पे ग्राफ्स, ये फिर जी ज्योग्राफिकल एक्सटेंट, ये रिलीजियस, ये देखो आर्ट एंड कल्चर जो अर्ली वैदिक पीरियड के ज़्यादा इंपॉर्टेंट था नहीं, इसलिए मैंने यहाँ पे कट लगा दिया है। ओके, फिर पॉलिटी उनकी कैसी थी, फिर यहाँ पे इकोनॉमी कैसी थी, फिर उनका सोसाइटी कैसी थी, यहाँ सारी चीज़ें, और इसी के ऊपर सारे डिपेंड हो गए। अगर कुछ छोटी मोटी एक्स्ट्रा डिटेल है तो वो अलग से लिख लो। हम्म, तो ये देखो इस तरह के मैंने आपको यहाँ पे हिस्ट्री के नोट बता दिए, आपको इन्वायरमेंट के नोट प्रॉपरली बता दिए, आपको अपना तरीका बता दिया कि बुकिश मेथड में कब यूज़ करता था, क्लास नोट्स कब यूज़ करता था, ठीक है, डिक्टेशन नोट्स कब यूज़ करता था, ये सारी चीज़ें। अब बात करते हैं देखो पॉलिटी के बारे में। हम्म, अब देखो ये है, ये मेरे इमरजेंसी के नोट्स, ठीक है, इमरजेंसी मतलब पॉलिटी के अंदर इमरजेंसी के नोट। ऐसे ही इमरजेंसी के नोट में मैंने सबसे पहले लिख लिया कि नेशनल इमरजेंसी होती है, प्रेसिडेंट रूल वगैरह होता है, ओके, और फाइनेंशियल इमरजेंसी होता है। अब इन तीनों के बारे में मैंने यहाँ पर सबसे पहले नेशनल इमरजेंसी के बारे में समझा दिया पूरा, यहाँ पे इसके इफेक्ट क्या होते हैं, ठीक है, और इफेक्ट भी देखो, इफेक्ट ऑफ नेशनल इस पे तो ऑन स्टेट सेंट्रल रिलेशनशिप, ठीक है, effect on life of Lok Sabha and state legislature and fundamental rights, ये तीन इसके डायमेंशन हो गए कि भाई नेशनल जो इमरजेंसी है उसके क्या क्या इंपैक्ट होंगे, किस किस जगह पे इंपैक्ट होंगे, कौन उसको अप्लाई करेगा कौन नहीं करेगा, ये सारी चीजें मैंने डायमेंशन सोच लिए। अब यहाँ पे प्रेसिडेंट रूल, यहाँ पर अपना फाइनेंशियल इमरजेंसी, और इन सभी को मैंने एक देखो सिर्फ इतने में इतने मर्ज कर दिया, इसीलिए देखो कहीं पे कोई टिक नहीं है, कहीं पे कोई हाईलाइट नहीं है। क्यों? क्योंकि फिर मैं सिर्फ इतनी समरी पढ़ूंगा ना और मेरा भी पूरा क्लियर हो जाएगा। ये पूरा जितना भी ये लिखा है ना दो पेज का, मैंने एक समरी में, मतलब शॉर्ट नोट्स के सिनॉप्सिस यही होते हैं। देखो ये होते हैं, ये मैंने जो बनाए ना ये शॉर्ट नोट्स थे मेरे, और फिर इसका एक सिनॉप्सिस ये बना दिया, फिर मैं इसको लास्ट में देखूंगा, खत्म कहानी, ये दो पेज का खत्म। ओके, सेम ऐसे देखो प्रेसिडेंट एंड गवर्नर, अब एक साइड मैंने प्रेसिडेंट के बारे में लिखता गया, यहाँ पे छोटा सा गवर्नर के बारे में लिखता गया, एक ही जैसे उनके आ, काम होते हैं। अब जैसे वैकेंसी हो जाएगी तो प्रेसिडेंट पे और गवर्नर एक जैसा काम करता है, ठीक है। यहाँ पे देखो पावर्स, प्रेसिडेंट की पावर्स, गवर्नर की पावर, ये तो कितने देखो दो पेज के अंदर पूरा प्रेसिडेंट खत्म, फिर वाइस प्रेसिडेंट सिर्फ इतने के अंदर खत्म। क्यों? क्योंकि बहुत सारी चीजें हमें पता होती हैं पहले से, हम क्यों बार बार उन चीजों को लिखें। मैंने बोला था ना कि देखो पॉलिटी के मैंने वैसे नोट्स नहीं बनाए थे कंप्रेहेंसिव, मैंने बुक में ही मार्क कर लिया था, और उसके बाद मैंने किसमें बना लिए, अपने शॉर्ट नोट्स बना लिए, P M N C M, ठीक है, ये हो गए। फिर कैबिनेट कमिटीज हो गई अपनी, ये पार्लियामेंट हो गया, पार्लियामेंट के I think forty nine fifty pages में दिया है, सिक्स एडिशन ऑफ लक्ष्मीकांत। और यहाँ पे देखो ये एक पेज, ये दो पेज, ये तीन पेज, ये चार पेज, ये पांच पेज, ये छह पेज, ठीक है, छह पेज में आपका पार्लियामेंट खत्म। सोचो पूरा पूरा हर एक चीज इसमें लिखी हुई है, हर एक चीज। और बहुत ही देखो बजट, बजट मैंने यहाँ पे देखो बिल प्रोसेस, बिल प्रोसेस जैसा बुक में दिया होता है ऐसा नहीं, मैंने अपने खुद से देखो ये एक NCERT में भी दिया हुआ था बिल प्रोसेस, बिल, ठीक है। फिर बिल के उसका नेक्स्ट स्टेप क्या होता है, फर्स्ट रीडिंग कब होती है, सेकंड रीडिंग कब होती है, थर्ड रीडिंग कब होती है, उसमें बुकिश लैंग्वेज में दिया था, मैंने उसको बुकिश लैंग्वेज को Note making फॉर्म में शिफ्ट कर दिया। तो इस तरह से नोट्स बनाए जाते हैं। आप ऐसा नहीं है कि आप बोलोगे सर मैं इतने सारे नोट्स कैसे बनाऊं, लिखता लिखता ही मैं परेशान हो जाऊंगा। आपको हर चीज़ की नोट्स बनाने की जरूरत ही नहीं है यार, ठीक है। बजट, बजट के बारे में देखो यहाँ पे मैंने लिख दिया कि ये बजट है हमारा, रिसेप्ट्स और एक्सपेंडिचर। कोई रिसेप्ट्स आएंगी तो उससे बजट बनता है, ठीक है, तभी तो बजट आएगा कितना पैसा है हमारे पास, और जो पैसा है उसको हम फिर हम, अ, एक्सपेंड करेंगे, ठीक है, एक्सपेंडिचर करेंगे। अब यहाँ पे इसके बीच में होता है financial bill, financial bill approve होगा तब हमें रिसेप्ट्स, अ, क्लियर होंगी हमारी, और appropriation, appropriation bill, appropriation bill clear होगा तब हमारे एक्सपेंडिचर होंगे। बिना एप्रोप्रिएशन बिल क्लियर हुए आपका एक्सपेंडिचर आप सरकार नहीं कर सकती, ठीक है। एनुअल फाइनेंशियल बजट, ये देखो बजट का प्रोसेस एक ये भी है, ठीक है। बजट प्रेजेंटेशन, जनरल डिस्कशन, ये मैं ये वाली पॉलिटी की पीडीएफ डाल दूंगा ताकि आपको बहुत हेल्प मिलेगी इससे, ठीक है। बजट क्या क्या कंटेन करता है इतने में, बजट डॉक्यूमेंट कंटेन इतने में, बात खत्म, ठीक है। रेलवे का बजट बस मैं दो लाइन में लिख दिया कि 1924 में ये सेपरेट हुआ था और 1917 में मर्ज हो गया। किस कमेटी ने इसको बोला था कि सेपरेट करो, ये, ये यहाँ पे लिखिए एगवर्थ कमेटी रिपोर्ट, ठीक है। फिर बजट के बारे, बजट के दो पार्ट होते हैं, चार्ज एक्सपेंडिचर और ये मेड एक्सपेंडिचर। चार्ज एक्सपेंडिचर को कभी भी हम वोट नहीं करते, ठीक है। डिमांड फॉर ग्रांट्स क्या होती हैं, अदर ग्रांट्स क्या होती हैं, ग्रांट्स रूल, ठीक है। Special powers to Rajya Sabha only, बस तीन में ये खत्म। आर्टिकल भी लिख दिए यहाँ पे। ये सारी चीज़ें। स्टेट लेजिस्लेचर देखो, सिर्फ आधे पेज में स्टेट लेजिस्लेचर खत्म। क्यों? क्योंकि पार्लियामेंट में हम सारी चीज़ें लिख चुके थे। स्टेट लेजिस्लेचर में जो जो चीज़ें होती हैं सेम पार्लियामेंट उसी तरह से तो काम करता है। जो छोटी मोटी चेंजेस थे वो मैंने यहाँ पे लिख दिए, एक पेज में खत्म। ये देखो पार्लियामेंट कमिटीज, तीन कमिटी मेन है, तीनों को मैंने यहाँ पे लिख दिया और इनका एक फ्रेमवर्क बना लिया, तो जिससे मुझे कंपेरिजन करने में आसान हो जाएगा इनका। हम्म, कमिटी टू इंक्वायर, ये सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट, ठीक है। देखो यहाँ पे मैं सुप्रीम कोर्ट चला रहा हूँ, यहाँ पे हाई कोर्ट चला रहा हूँ, ये सारी चीज़ें लिख दी। ये सुप्रीम कोर्ट के, अ, जज की, अ, क्वालिफिकेशन क्या होनी चाहिए, हाई कोर्ट के जज की क्वालिफिकेशन क्या होनी चाहिए, इस तरह से मैंने पॉलिटी के ये पंचायती राज, ठीक है, यहाँ पे हो गया जो सेवेंटी थर्ड कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट हुआ था, फिर ये आपके ये, अ, सेवन, ये पैसा एक्ट, फिर यहाँ पे म्यूनसिपैलिटीज, ये seventy fourth constitution amendment act वाला सिस्टम, ये सारी चीज़ें देखो, union territories, schedule, and tribal areas. और मैंने वो फंडामेंटल ड्यूटीज़ और फंडामेंटल राइट्स के नोट्स नहीं बनाए थे यार, वो इतना ईजी हो गया था मेरे लिए, बार बार पढ़ पढ़ के पढ़ पढ़ के मुझे सारी चीज़ें याद हो गई थी। उनके क्या सिनॉप्सिस बनाता मैं, ठीक है, उनको तो मैं वैसे ही एक्टिव रिकॉल करता रहता था। तो ऐसे ही देखो पार्ट्स, ये मैंने अपने हाथ से लिखे हैं क्योंकि, अ, ये मैं समझ गया था कि मैं जब किताब से पढ़ता था मुझे याद नहीं होते थे कि कॉन्स्टिट्यूशन के कौन से कौन से पार्ट है, पार्ट हैं, और इसके ऊपर डायरेक्ट क्वेश्चन भी आया था, याद रखिए। इस बार क्या आई थिंक UPSC में ही आया है, अ, पार्ट ट्वेंटी। UPSC में सोचो एक तो पूछ लिया था क्या, आर्टिकल 21 राइट टू प्राइवेसी किस में आता है, ठीक है। और एक पूछा था कि जो टेम्परेरी प्रेसिडेंट बने थे ना अपने कॉन्स्टिट्यूशन, कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली के, ठीक है, सच-, सच्चिदानंद सिन्हा, सच्चिदानंद सिन्हा वो, और उनके बाद कौन बने थे जो परमानेंट बने थे अपने राजेंद्र प्रसाद जी, ठीक है। तो वो एक क्वेश्चन आया था, कितना इजी था। एक क्वेश्चन यहीं से देखो, वो सारे तो क्वेश्चन मेरे नोट से फंसे थे क्योंकि वैसे भी बेसिक थे यार, नोट से क्या मतलब है, ओके। और ये इमरजेंसी प्रोविजन आर्टिकल 18 आई थिंक ये पूछा था, या फिर आई थिंक आर्टिकल 20 पूछा था, दोनों में से एक पूछा था, ये यहाँ से, क्योंकि मैंने ये कर रखा था तो मुझे बहुत अच्छे से याद था वो। हम्म, शेड्यूल, फिर शेड्यूल मैंने अपने हाथ से लेके इनकी देखो यहीं पर ट्रिक लिख ली, tears of old PM, schedule याद करने की, ठीक है। फिर टेबल ऑफ प्रेसिडेंस, ये सारी चीज़ें। तो इस तरह के आपको बीस बाईस पेज हैं, पच्चीस पेज हैं, ये आपको मैं दे दूंगा। तो इससे आपको हेल्प मिलेगी, आपको ऐसे नोट्स नहीं बनाने आपको, क्योंकि इसमें बहुत सारी चीज़ें वो गिवन नहीं है जो मेरे दिमाग में थी, भैया उनको मैं बार बार क्यों लिखूंगा, गॉट my point, उनको बार बार क्यों लिखाऊं जो मुझे याद ही है, उनको तो मैं सही करके ही आऊँगा ना। तो शॉर्ट नोट्स में ऐसी चीज़ें नहीं लिखी जाती जो आपने दस बार पढ़ी हैं। कहते हैं ना वो चांदनी चौक टू चाइना में कि मुझे एक एक आ, क्या बोलते हैं मूव से डर नहीं लगता, ठीक है, हज़ार मूव से डर नहीं लगता जो आपने बा, बार बार की है, लेकिन एक मूव से डर लगता है जो बार बार आपने प्रैक्टिस की है, हज़ार बार प्रैक्टिस की है, हज़ार मूव से डर नहीं लगता, वो ऐसा ही कुछ है ना। हाँ चलो ठीक है, मैं इतना अच्छा नहीं हूँ इन चीज़ों में। हाँ आपको बस जो मुझे बताना था वो I hope so आप अच्छे से समझ गए होंगे किस तरह से डायमेंशन सुनी, किस तरह से answer writing करनी है। एंड अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ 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 इस वीडियो का मुझे जरूर बताइएगा कैसा लगा आपको। और चिंता मत करो, अभी बहुत सारी चीज़ें इसमें जो आपके क्लियर नहीं होंगी ना वो आपके आगे के वीडियोस में मैं क्लियर कर दूंगा, क्योंकि एक वीडियो में बताना सब कुछ बताना पॉसिबल नहीं हो पाता यार। ओके चलिए, thank you very much.